Congress जल्दी ही लोकसभा सीटों की, यानी कि rajasthan, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ये उत्तर पट्टी जो है, इसके टिकटों की जल्दी घोषणा कर सकती है। इस घोषणा में किस किस के नाम हो सकते हैं, इस घोषणा में वैभव गहलोत का क्या होगा जालोर सिरोही सीट या जोधपुर, इस घोषणा में मानवेंद्र सिंह जसोल का क्या होगा, जोधपुर से लड़ेंगे या भाजपा में जाएंगे, भंवर जितेंद्र सिंह अलवर से लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, सचिन पायलट क्या करेंगे। इसके अलावा जो अपन बात करें आरएलपी का क्या होगा, भारत आदिवासी पार्टी का क्या होगा, तमाम बिंदुओं पे आज चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं। आपसे अपील है कि अगर वीडियो को आपने अभी तक लाइक शेयर नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, ताकि हम आपको लगातार rajasthan की राजनीति से रिलेटेड लोकसभा चुनाव के अपडेट लगातार देते रहें। तो खास करके rajasthan को लेके, क्योंकि इससे पहले कांग्रेस ने 39 सीटों की जो घोषणा की है, केरल में की है या यूटी यूनियन टेरिटरीज के जो इलाके रहे हैं वहां घोषणा की है। अब सवाल यह है कि कांग्रेस क्या वाकई में rajasthan में किसी पार्टी से गठबंधन करेगी जिसमें आरएलपी या बीटीपी है? बड़ा सवाल है। कम्युनिस्टों से गठबंधन की बात बलवान पूनिया ने पुरजोर तरीके से उठाई, लेकिन मानी नहीं गई। ऐसे में वो जो डिमांड है वो वहीं पड़ी रही। अब लगता है कि rajasthan में आरएलपी वाले में स्थानीय नेताओं ने बड़ा विरोध जताया है, जिसमें हरीश चौधरी एक बड़े नेता हैं जिन्होंने सांसदी संभाली थी 2009 से 14 की सरकार में, राहुल गांधी के नजदीकी माने जाते हैं, उभरते जाट नेता हैं। तो अब सवाल यह है कि कांग्रेस जो है वो किस दिशा में जाएगी, क्योंकि बैठक सीईसी की होने वाली है और इस बैठक के लिए डोटासरा यानी कि गोविंद सिंह डोटासरा दिल्ली में हैं, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, और अशोक गहलोत को वो पीछे छोड़ चुके हैं। बीते कुछ दिनों में अशोक गहलोत जो कि उंगली पकड़ के आगे लाए थे गोविंद सिंह डोटासरा को सचिन पायलट के खिलाफ एक कद्दावर और धुर नेता के रूप में, वो अशोक गहलोत अब जयपुर में ही हैं और गोविंद सिंह डोटासरा फ्रंट फुट पे फटकारा लगा रहे हैं, जिसमें वो राहुल कस्वां को चूरू की सीट पे पहले नंबर पे लेके आए हैं। यानी कि चूरू का टिकट जो है अब लगभग फाइनल माना जा रहा है कि राहुल कस्वां ही चूरू से कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे। अब दूसरी सीटों की बात करें तो समीपवर्ती झुंझुनू सीट पे आना चाहिए, जहां ब्रजेंद्र ओला, जिनके पिता स्वर्गीय शीशराम ओला बड़े नेता रहे हैं, श्रम मंत्री रहे हैं केंद्र में, लगातार लंबे समय तक सांसद रहे हैं, विधायक भी रहे हैं, तो अरडावता गांव के रहने वाले हैं। सुमित्रा सिंह से उनकी सीधी अदावत रही उस जमाने में। लेकिन क्या जो ब्रजेंद्र ओला है वो खुद मौजूदा विधायक हैं, झुंझुनू के लगातार विधायक हैं, क्या वो खुद टिकट लेंगे या अपने परिवार से किसी को दिलाएंगे? बड़ी बात है, क्योंकि ओला का जो है अंदाज वो अलग रहता है। वो अपने स्टाइल में कहते हैं बड़े नेता लड़ेंगे तो मैं लड़ूंगा, मतलब उनका जो लेवल है, उनका जो ऑरा है और टेम्पर है, वो दोनों एक हाई लेवल का है। तो ओला चाहते हैं अशोक गहलोत भी चुनाव लड़े, गोविंद सिंह भी लड़े डोटासरा और सचिन पायलट भी लड़े, तो वो लड़ेंगे।
अन्यथा वो चाह रहे हैं कि परिवार से किसी को टिकट दिया जाए। एक तो कास्ट बेस्ड इक्वेशन जो है वो कांग्रेस माइनॉरिटी बड़ी संख्या में झुंझुनू में है, तो कांग्रेस जब भी चूरू में माइनॉरिटी को देती है तो एक अच्छा इक्वेशन दोनों के बीच बनता है। इस बार जो है हमारी जब बात हुई, जय सिंह राठौड़ जो कि पूर्व नेता रह चुके हैं, पूर्व उनके पिता पूर्व सांसद रह चुके हैं, चूरू के पहले कांग्रेसी सांसद रहे थे, फिर जय सिंह राठौड़ 168 वोट से हार गए। उनका आरोप है कि मैं जीता हुआ था, राजेंद्र राठौड़ पे आरोप लगाते हुए अपनी बात कहते हैं। उनका यह कहना था कि चूरू और झुंझुनू सीट जो है वो को रिलेटेड है, राजपूत और कायमखानी एक दूसरे का, राजपूत और मुसलमान एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। कांग्रेस दोनों सीटें तभी जीती है जब चूरू में राजपूत को टिकट दिया गया, लेकिन चूरू में अब कांग्रेस तय कर चुकी है राहुल कस्वां को टिकट दिया जाना। अब देखना यह है कि चूरू, उसके अलावा झुंझुनू, सीकर, नागौर, अजमेर, भीलवाड़ा या बाड़मेर, जोधपुर, इन सीटों पे पाली जाट नेताओं की डिमांड है। मसलन की पाली सीट पे बद्री जाखड़ मांग रहे हैं, दिव्या मदेरना मांग रही हैं, बाड़मेर सीट पे हरीश चौधरी की डिमांड है टिकट दिया जाए, पिछली बार मानवेंद्र सिंह जसोल को दिया गया था। इसी तरह जयपुर ग्रामीण में पिछली बार कृष्णा पूनिया को लड़ाया गया था, इस बार भी इस तरह की डिमांड है। बड़ा सवाल यह है कि चूरू जो कि झुंझुनू से को रिलेटेड है, इंटरकनेक्टेड है, वाइस वर्सा, ऐसे में यहां राहुल कस्वां के आने से झुंझुनू पे क्या असर पड़ेगा? क्या कायम खानी या मुस्लिम जो है वो टिकट कटने से कांग्रेस ही के होके रहेंगे या थर्ड फ्रंट की ओर जाएंगे? बड़ा सवाल है, क्योंकि इन दोनों जिलों ही सीटों पे बसपा का खासा प्रभाव है, कम्युनिस्टों का भी प्रभाव है, तमाम चीजें हैं। क्या निर्णय आएगा देखेंगे, वक्त बताएगा। लेकिन अगर अपन बात करें कांग्रेस की बाकी सीटों की जहां प्रत्याशी तय किए जाने हैं, मसलन अजमेर सीट के लिए सचिन पायलट के लिए कहा जा रहा है, या वहां महेंद्र सिंह रलावता का नाम चलता है, या टोंक सवाई माधोपुर से सचिन पायलट लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, बड़ी बात है। आज की बैठक में चीजें सामने आ सकती है। और जो लिस्ट आने वाली है उसमें कहा जा रहा है कि चूरू सीट जो है वो पहले लिस्ट में आ जाएगी। सीपी जोशी इस बार सदन में नहीं है तो निश्चित तौर पे उन्हें भीलवाड़ा से सांसद का चुनाव लड़ाया जा सकता है। क्या वो राजसमंद से लड़ेंगे? लेकिन राजसमंद से देवकीनंदन गुर्जर का नाम चलता है, जिनको काका नाम से प्रसिद्ध जिनको जानते हैं। इसके अलावा अपन बात करें बाड़मेर सीट पे हरीश चौधरी दावा कर रहे हैं, पहले सांसद रह चुके हैं, 2014 का चुनाव हार गए थे, 19 में टिकट मानवेंद्र सिंह जसोल को दिया था। मानवेंद्र सिंह जसोल जो है वो चुनाव नहीं जीत पाए। और अब राजसमंद सीट जिसकी हम बात कर रहे हैं वहां बीजेपी से कौन होगा, ये भी बड़ा सवाल है। दिया कुमारी अब चूंकि मुख्यमंत्री है प्रदेश में, वो सीट छोड़ चुकी हैं, तो लिहाजा वहां क्या एक बार फिर से कोई नया चेहरा आएगा, यह बड़ा सवाल है कि राजसमंद सीट पे क्या भाजपा में लाके मानवेंद्र सिंह को भाजपा से लड़ाया जाएगा। एक और डिमांड कर रहे हैं राजेंद्र राठौड़ के लिए एक लॉबिंग चल रही है। उसके अलावा उसी इलाके के रहने वाले नागौर की कुछ सीटें जहां हैं, उनका नाम है <clears throat> भवानी सिंह कालवी, पोलो प्लेयर रहे हैं और भवानी सिंह कालवी की भी डिमांड है कि उन्हें टिकट दिया जाए। लेकिन कांग्रेस किसे देगी? तो कांग्रेस की ओर से यह रावत बाहुल्य इलाका है, सुदर्शन सिंह रावत को अगर टिकट दिया जाता है और गुजर वोट बैंक को साथ लिया जाता है और SC ST minority जो कांग्रेस का मूल वोट बैंक है उस पर अगर काम किया जाता है तो कांग्रेस के लिए संभावनाएं यहां बनती है। अब अगर बाकी सीटों की बात करें, पाली सीट पे, पाली पे बद्री जाखड़ डिमांड कर रहे हैं, दिव्या मदेरणा डिमांड कर रही हैं। तो यह पाली कांग्रेस चूंकि 2009 से जाट प्रत्याशी को ही देती रही, 2009 में बद्रीराम जाखड़ वहां सांसद बने, 2014 में उनकी बेटी मुन्नी देवी गोदारा चुनाव हार गई पीपी चौधरी के सामने, 2019 में बद्री जाखड़ खुद हार गए। बद्री जाखड़ 2004 से चुनाव लड़ रहे हैं लोकसभा का, 2004 में वो जसवंत सिंह बिश्नोई के सामने हारे थे जोधपुर से। फिर जोधपुर जिले की 3 लोक विधानसभा सीट ओसियां, फलोदी और जो भोपालगढ़ है, बिलाड़ा, भोपालगढ़ और ओसियां, 3 सीटें पाली में आ गई। तो पाली का समीकरण गड़बड़ा गया, जहां लंबे समय तक जैन ही यहां से सांसद रहे, जैसे गुमानमल लोढ़ा रहे, उसके बाद पुष्प जैन रहे लगातार 2 बार। लेकिन फिर ये सीट जो है वो जाट राजनीति आने के बाद में यहां से जैनों के कब्जे से निकल गई। सीरवी जो कि ओबीसी की कास्ट है, उस कास्ट में पीपी चौधरी उस जाति से आते हैं, तो उनको टिकट देने के बाद, लेकिन इस बार पाली में समीकरण अलग बन रहे हैं। पाली में पीपी चौधरी का जो विरोध है वो विरोध चुपके चुपके यानी कि मंद आंच पे पक रहा है। मसलन कि भाजपा के सभी पाली के नेता चाहते थे, जिसमें जैन लॉबी वाले नेता, पीपी चौधरी के इतर जो गुट है उस नेता, जिसमें कई विधायक भी शामिल है, कि सुरेश चौधरी जो को युवा मोर्चा के पूर्व जिलाध्यक्ष है उनको टिकट दिया जाए, अथवा अगर सीरवी को चेंज करना है तो फिर आप महेंद्र बोरा को दीजिए या ज्ञानचंद पारख को दीजिए या पुष्प जैन को दीजिए। लेकिन यह टिकट जो है यह दिया गया है फिर से एक बार पीपी चौधरी को, यानी तीसरी बार। केंद्र में मंत्री रह चुके हैं, IT और लॉ के मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे। अब यह देखना है कि जो विरोध सामने नहीं आ रहा है, कांग्रेस टिकट किसे देती है, उस पर एक बड़ा बड़ा जो है फैक्टर तय करेगा पाली सीट पे। अगर अपन आए पड़ोसी जोधपुर सीट पे, जोधपुर की सीट जो है वो थोड़ा सा अलग रूप रंग माहौल वाली है। वहां गजेंद्र सिंह शेखावत का खुले तौर पे विरोध हो रहा है। बाबू सिंह राठौड़ के साथ वो साथ साथ सीढ़ियों से उतर रहे हैं, हाथ मिला रहे हैं, गले मिल रहे हैं, दिल मिले या नहीं बड़ा सवाल है जनता के मन में अभी भी। प्रतापपुरी, बाबू सिंह राठौड़, गजेंद्र सिंह खींवसर, 3 विधायक उनके जाति से हैं और जाति में ही विरोध है गजेंद्र सिंह शेखावत का। जोधपुर सीट पे शेखावत चाहते हैं मानवेंद्र सिंह नहीं लड़े, इसीलिए चाह रहे हैं मानवेंद्र सिंह राजसमंद शिफ्ट हो जाएं। तो यह मारवाड़ में थोड़ा अलग तरह का माहौल चल रहा है। मारवाड़ में पिछली बार हनुमान बेनीवाल से जो गठबंधन हुआ उसका फायदा गजेंद्र सिंह को हुआ। सीट वोट कम हुए 2019 में, एकमात्र मारवाड़ की सीट रही जहां वोट परसेंट भाजपा का घटा।
वो जोधपुर रही। गजेंद्र सिंह शेखावत के लिए बिल्कुल राह आसान नहीं है, राह आसान कैलाश चौधरी के लिए भी नहीं है कि अगर समय रहता है प्रियंका चौधरी, रविंद्र सिंह भाटी जिनका एक अलग स्वैग है, अलग अंदाज है, रविंद्र सिंह भाटी की जिस तरीके से अपन स्टाइल, तैयारी और अंदाज देखते हैं तो लगता है कि वो लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए पूरी तरह आतुर हैं, तैयार हैं। लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरह की उनका स्पीचेस आते हैं, जिनका अंदाज लगता है, वो एक सुरक्षित जो है वो वादा चाहते हैं मौजूदा सरकार से। लगता है कि रविंद्र सिंह भाटी जो है वो एडजस्ट कर लिए जाएंगे। लेकिन क्या होगा प्रियंका चौधरी का? दो सीटें जो कि और कुल वोट शेयर में बाड़मेर में कांग्रेस आगे है। हेमाराम चौधरी पूर्व सांसद जो है कर्नल सोनाराम, हरीश चौधरी का साथ देते हैं और मानवेंद्र सिंह जसोल को जोधपुर से उतारा जाता है, तो दोनों सीटें भाजपा के लिए टेढ़ी खीर है आज की तारीख में। फिर राजनीतिक संभावनाओं का खेल है, वक्त बदल जाता है। इस सीट पे क्या अशोक गहलोत लड़ सकते हैं, बड़ा सवाल है। लेकिन जिस तरह से उनके समर्थकों से बात होती है, उनकी इच्छा है कि वैभव गहलोत जालोर सिरोही से लड़े। वैभव गहलोत अगर जालोर सिरोही से लड़ते हैं तो कद्दावर जो वहां के जो समाज हैं, जिसमें देवासी समाज का नाम प्रमुख है, उन्हें लगेगा कि हमारा टिकट काटा गया। वो अगर बागी हो गए, राजपूत समाज जिसकी लंबे समय से डिमांड रही है कांग्रेस से, क्योंकि 2009 में टिकट मांगा गया था, नहीं दिया, राजपूत समाज के लोग बूटा सिंह को ले आए, वहां कांग्रेस हार गई। 2014 में भी बूटा सिंह को ले आए, कांग्रेस हार गई। 2019 में भी कांग्रेस हारी। ये सीट 2004 से कांग्रेस जो है वो हार रही है लगातार जालोर से। अब वैभव गहलोत अगर लाए जाते हैं तो जाति के मूल वोट बैंक तो कम है, ऐसे में SC ST vote bank और माइनॉरिटी के वोट बैंक तथा अगर जनरल के वोट बैंक कांग्रेस के पक्ष आते हैं तो यहां समीकरण बनते। इसी समीकरणों पे काम कर रहे हैं अशोक गहलोत के सिपह सालार धर्मेंद्र राठौड़, पुखराज पाराशर और हेम सिंह शेखावत। लेकिन तीनों में ही एक समानता है, तीनों ही सिपह सालारों में, कि राजनीतिक गणित बड़ी जबरदस्त जानते हैं, लेकिन चुनाव लड़के कभी जीते नहीं है। धर्मेंद्र राठौड़ चुनाव लड़े थे बानसूर से, जमानत जब्त करवा बैठे, फिर टिकट ही नहीं पा सके। हेम सिंह शेखावत का कभी कोई चुनाव नजर नहीं आता, पुखराज पाराशर। तो ऐसे में वोट कैसे लाएंगे? माहौल जो है वो अलग बात है, लेकिन क्या वाकई में जालोर की सीट पे वैभव गहलोत को वोट दिला पाएंगे? लाल सिंह राठौड़ जो कि जिला उपाध्यक्ष है, उन्होंने खुली ताल ठोकी है, बाहरी कोई भी आया तो वो चुनाव लड़ेंगे निर्दलीय। लाल सिंह राठौड़ बुला लिए गए हैं जयपुर। अशोक गहलोत से उनकी मुलाकात का फोटो भी वायरल हुआ है। हम चाहेंगे कि लाल सिंह राठौड़ से मुलाकात हो, बात हो और आपके सामने वो वीडियो भी लाएं। लेकिन खास करके जालोर सिरोही की सीट पे अलग तरह का माहौल बन रहा है। खास करके जालोर सिरोही की सीट पे एक अलग अनूठा ही अंदाज देखने को मिल रहा है कि पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अपनी राजनीतिक प्रतिष्ठा राजनीतिक उत्तरार्ध के काल में सेटअप करने की कोशिश उस सीट से कर रहे हैं जहां डेवलपमेंट के प्रयास भाजपा, कांग्रेस, तमाम तरह की सरकारों ने कभी नहीं किए।
लोगों का यह भी कहना है वैभव गहलोत अगर 2019 में आते तो हम जिताते, उनके पिता सीएम रहते तो इस इलाके पर विशेष नजरें इनायत रहती हैं, लेकिन वो नहीं है, नहीं ही हुई। तो यहां वहां सीट जो है वो कास्ट इक्वेशन में फंस रही है। अगर राजपूत निर्दलीय जाते हैं तो उसका सीधा फायदा भाजपा को होगा, सीधा फायदा कांग्रेस को होगा, बड़ा सवाल है। लेकिन आपसे अपील है कि आपने अगर thinq 360 को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि क्या लगता है किस किस का नाम हो सकता है पहली सूची में, जिसमें कांग्रेस के बड़े नेता हैं, जिसमें सीपी जोशी का नाम है। क्या हनुमान बेनीवाल से गठबंधन होगा, क्योंकि कांग्रेस के कई नेताओं ने भारत आदिवासी पार्टी से गठबंधन होगा। गणेश गोगरा का नाम कांग्रेस वहां पैनल में भेज चुकी है, जो कि युवा मोर्चा के अध्यक्ष रह चुके हैं। अर्जुन सिंह बामणिया का नाम भेज चुकी है। इसके अलावा भीलवाड़ा सीपी जोशी जाएंगे, चित्तौड़गढ़ से कौन लड़ेगा? चंद्रभान सिंह आक्या की जो अदावत है सीपी जोशी से, चंद्रभान सिंह आक्या आज प्लेन में साथ साथ देखे गए हैं, मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा जिनको लेके गए हैं राम मंदिर दर्शन करना, तमाम चीजें हैं। क्या लगता है हमें कमेंट करके बहुत जरूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।